Breakup के बाद अगर आप depression में हो तो ये वीडियो देख लो, क्योंकि इसमें मैंने कुछ ऐसे पॉइंट्स को डिस्क्राइब किया है दोस्तों जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा। तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना। और आप सबका स्वागत है unique love tips channel पर। तो चलिए वीडियो को देख लेते हैं और स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट जो चीज़ मैं यहाँ पे बोलना चाहती हूँ, जो छोड़ के चला गया है या चली गई है उसके लिए क्यों दुखी होना, क्यों दुखी होते हो आप? क्योंकि वो आपका था ही नहीं या आपकी थी ही नहीं ना, इसीलिए उसने आपका साथ छोड़ दिया। उसको ना आपके साथ कोई प्यार था, ना उसको आप पे कोई भरोसा था, इसीलिए उसने आपका साथ छोड़ दिया। तो ऐसे इंसान के लिए क्यों दुखी होते हो, क्यों अपने आप को पनिश कर रहे हो, क्यों रोते रहते हो? ऐसे करके आप अपना लाइफ जो है ना ख़राब कर रहे हो और उसी इंसान को आप सही साबित कर रहे हो जिसने आपका साथ छोड़ा है, क्योंकि वो भी खुश हो रही होगी या खुश हो रहा होगा कि मैंने अच्छा किया कि ऐसे इंसान का साथ मैंने छोड़ दिया, क्योंकि ये तो कुछ कर ही नहीं सकता है लाइफ में या कुछ कर ही नहीं सकती है लाइफ में। तो आप उसी इंसान को जिसने आपको छोड़ा है ना, उसी को आप सही साबित कर रहे हो मेरे दोस्त। तो ऐसा मत करो, ऐसा करके आप अपना ही नुकसान कर रहे हो और जिसने आपको छोड़ा है ना उसको आप सही साबित कर रहे हो। तो इसको लेके सोचो और अपने आप को पनिश करना, घर के अंधेरे में बैठ के रोना, ये सब बंद करो। दोस्तों के साथ घुलो मिलो, अपना माइंड जो है उसको डाइवर्ट करने के लिए आप बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि बहुत सारी एक्टिविटी है, जैसे आप ड्राइंग कर सकते हो, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप सॉन्ग सुन सकते हो, बहुत सारे फ़नी वीडियोस होते हैं वो सब देख सकते हो, ताकि आपका जो माइंड है ना वो थोड़ा सा डाइवर्ट हो सके। कोई कोर्स ज्वाइन कर सकते हो स्टडी रिलेटेड या फिर करियर ओरिएंटेड कुछ कोर्स, कुछ जॉब के लिए कुछ कोर्सेस होते हैं वो भी आप कर सकते हो, ठीक है। कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन ले सकते हो। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आप कर सकते हो। अब सच्चा प्यार सबको हजम नहीं होता है, आपके पार्टनर को हजम नहीं हुआ इसलिए उसने आपका साथ छोड़ दिया। तो अब इसका ये मतलब तो नहीं है कि ज़िंदगी भर आप उसके लिए रोते फिरोगे, ठीक है। तो ऐसे करके लाइफ नहीं कटती है। और अगर आप कुछ नहीं करोगे ना अपने लिए, अगर अपने लाइफ के लिए नहीं सोचोगे ना, तो वो जो इंसान है वो ही खुश होता होगा या खुश होती होगी ये सोच के कि उसने जो डिसीजन लिया था आपको छोड़ने का वो सही था। तो ऐसा मत करो यार, अपने लाइफ के साथ मत खेलो। जो आपके साथ खेल के चली गई है या चला गया है, आप उसके बाद अपने साथ भी खेल रहे हो, उसका ही गेम आप अपने साथ कर रहे हो। तो ऐसा मत करो, ठीक है। अपने लाइफ में आगे बढ़ो, फोकस ऑन your life.
सक्सेसफुल बनो। जब आप एक सक्सेसफुल इंसान बनोगे ना तो लोग आपके पीछे भागेंगे। ये सच्चाई है, ये रियलिटी है, ये फैक्ट है, ठीक है। अभी आप कुछ नहीं हो तो आपको कोई पूछेगा नहीं, लेकिन जब आपके जेब में बहुत सारे पैसे आ जाएंगे, आप एक सक्सेसफुल इंसान बनोगे ना, तो सभी आपके लिए मतलब पूछताछ करना जारी रखेंगे यार, सभी आपको एक इम्पोर्टेंट इंसान समझेंगे, ठीक है। तो अपना जो वैल्यू है ना उसको बिल्ड करने के लिए खुद अपने लिए कुछ करो, लाइफ में कुछ बनो पहले, उसके बाद अगर आपको कोई छोड़ के जाता भी है या जाती भी है ना तो आपको उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा जितना अभी पड़ रहा है। अभी आप इमोशनली बहुत ज़्यादा डिपेंड हो किसी पे, क्योंकि आप सक्सेसफुल नहीं हो। अगर आप सक्सेसफुल होते ना तो आप अपना माइंड जो है वहाँ पे डाइवर्ट कर सकते हो। अगर आप एक बिज़ी इंसान हो, अगर आप एक सक्सेसफुल इंसान हो तो आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा कोई आपके लाइफ में आए या जाए, क्योंकि आपको पता है कि आप क्या कर सकते हो, आप में क्या पोटेंशियल है, आपको पता है वो चीज़, राइट। लेकिन अगर यही जगह पे आप मार खाते हो ना, यही जगह पे अगर आप अटक जाते हो तो आप बहुत ज़्यादा इमोशनली टूट जाते हो। तो पहले खुद को इतना स्ट्रॉन्ग बना लो, इतना काबिल बना लो कि अगर कोई आपका साथ छोड़ के जाता भी है या जाती भी है तो उस दुख को आप झेल सको और आगे मूव फॉरवर्ड कर सको लाइफ में। इतना ज़्यादा सक्सेसफुल बनो आप ताकि आप अपने आप को भी जवाब दे सको, और जो आपको छोड़ के गया है या गई है ना उसको ज़िंदगी भर अफसोस रहे इस बात की कि उसने आपको छोड़ा है। तो इसके लिए आपको खुद के ऊपर काम करना ज़रूरी है, खुद के ऊपर फोकस करना ज़रूरी है, खुद को लेके सोचना ज़रूरी है और क्या कर सकते हो, आप में क्या क्वालिटी है उसको लेके एक्सप्लोर करना ज़रूरी है मेरे दोस्त, ठीक है।